स्केटर गट्टू। शाम के समय मम्मी चौराहे से सब्जी लेकर घर की तरफ निकली। उनके हाथ में पर्स था। अचानक पीछे से भागता हुआ एक चोर आया और मम्मी की पर्स छीनकर भाग गया।
गट्टू,
मम्मी की ये पुकार आसमान में बार बार गूंजी। गट्टू काफी तेजी से चोर का पीछा कर रहा था। सारे लोग स्टाइल में स्केटिंग करते हुए चोर के पीछे भागने वाले गट्टू को आंखें फाड़ फाड़ कर देख रहे थे। लोगों ने ऐसा नजारा पहले कभी नहीं देखा था। चोर का पीछा करने वाला गट्टू किसी फिल्म के हीरो से भी बढ़कर एक्शन करता हुआ स्केटिंग कर रहा था। मम्मी गट्टू की तरफ देखकर मुस्कुरा रही थी। गट्टू चोर के काफी पास पहुंच गया था। चोर ने गट्टू को पीछे देखकर स्पीड बढ़ा दी।
सो स्मार्ट, लेकिन तुम बच नहीं सकते बच्चू।
गट्टू ने भी अपनी स्पीड बढ़ाई और अब वो चोर को पकड़ने ही वाला था कि तभी अचानक
गट्टू, गट्टू उठो, 8 बज गए हैं।
गट्टू ने आंखें खोली तो ना वो सड़क पर था और ना ही सामने चोर था। गट्टू बिस्तर पर सोया हुआ था और मम्मी उसे जगा रही थी।
क्या मम्मी, अब सपने में भी स्केटिंग नहीं करने देती हो मुझे।
तुम्हारा स्केटिंग का भूत अब तक उतरा नहीं है। चलो उठो, स्कूल नहीं जाना है।
बेचारा गट्टू मम्मी की बात मान गया और काम पर लग गया। कुछ दिनों से सोसाइटी के मयंक भैया और उनके कुछ दोस्त सोसाइटी में स्केटिंग कर रहे थे। हर शाम गट्टू उनके पास जाकर उनकी स्केटिंग देखता था। सारे लड़के स्केटिंग शूज पहनकर हवा चीरते हुए स्टाइल मारते हुए स्केटिंग करते थे। उनको देखकर गट्टू के सिर पर भी स्केटिंग का भूत सवार हो गया था। गट्टू, स्केटिंग सिर्फ एक स्पोर्ट्स नहीं है, पैशन है, पैशन। बचपन में मुझे लगता था मेरे पैरों को व्हील्स होती तो कितना अच्छा होता। आज स्केटिंग से मुझे वो व्हील्स मिल गए, अब मुझे कोई रोक नहीं सकता। मयंक की बातें सुनकर गट्टू को भी स्केटिंग करने की इच्छा होती थी, लेकिन मम्मी माने तो ना।
गट्टू, तुम अभी छोटे हो, बड़े हो जाओ पहले। कहीं गिर गए या हड्डी वड्डी टूट गई तो मुसीबत हो जाएगी।
मम्मी, मयंक भैया कह रहे थे स्केटिंग शूज लेकर आ जाओ, मैं सिखा दूंगा तुम्हें।
लेकिन मम्मी कहाँ मानने वाली थी। गट्टू बेचारा परेशान हो गया। उसने पापा से भी काफी जिद की, लेकिन बात ही नहीं बन रही थी। गट्टू बेचारा हर शाम मयंक भैया को स्केटिंग करता हुआ देखता और अंदर से रोता रहता। एक दिन तो गट्टू ने मयंक भैया के स्केटिंग शूज पहनकर देखे और चलने लगा, लेकिन बेचारा पैर उठाते ही गिर गया। गट्टू, एक दिन में कोई स्केटिंग नहीं सीखता, स्टेप बाय स्टेप उसकी ट्रेनिंग लेनी पड़ती है, काफी प्रैक्टिस करनी पड़ती है। तू शूज तो लेकर आ, फिर तुम्हें सिखाने की जिम्मेदारी मेरी। गट्टू ने ठान लिया।
कि वो स्केटिंग सीख कर ही रहेगा। लेकिन फिर दिक्कत थी मम्मी।
कोई जरूरत नहीं है, कल गिर गया था ना, अच्छा हुआ ज्यादा चोट नहीं आई।
लेकिन वो कहते हैं ना, तुम अगर सच्चे मन से कुछ पाना चाहो तो पूरी कायनात तुम्हारी मदद के लिए इकट्ठा हो जाती है। गट्टू के साथ भी वो चमत्कार हुआ। एक दिन पापा कुछ बिना कहे, बिना किसी को बताए चिंकी और उसके लिए स्केटिंग शूज लेकर आए। वह देखकर गट्टू की आंखों में आंसू आ गए और वो झट से पापा से जाकर लिपट गया।
क्या जरूरत थी ये लाने की, बच्चे छोटे हैं अभी।
अरे यही तो उम्र है इनके सीखने की, तुम बेवजह डर रही हो और इन्हें भी डरा रही हो। मयंक सिखाएगा इन्हें। स्केटिंग से हमारे बच्चे फिजिकली और मेंटली तंदुरुस्त रहेंगे, इनका कॉन्फिडेंस लेवल कई गुना बढ़ जाएगा, देखना। उस रात गट्टू इतना खुश था कि वो अपने स्केटिंग शूज सीने से लगाकर ही सो गया था। दूसरे दिन शाम से गट्टू चिंकी की ट्रेनिंग शुरू हुई। गट्टू चिंकी, जल्दबाजी नहीं करनी है, टाइम लेकर सीखना है, प्रैक्टिस करनी है। Practice makes perfect. Skating एक दिन में नहीं आती।
Don't worry भैया, हम आपको फॉलो करेंगे।
आज हम सिर्फ बैलेंस करना सीखेंगे। आज तुम्हारे रोलर स्केटिंग व्हील्स में 100% लॉक रखूंगा। सेफ्टी गार्ड्स पहन लो। फिर गट्टू चिंकी ने हेलमेट और बाकी सेफ्टी गार्ड्स पहन लिए। मयंक भैया ने उनके स्केटिंग व्हील लॉक कर दिए और दोनों को भी व्हील लॉक करना और खोलना सिखाया। अब कमर से नीचे झुक जाओ और धीरे धीरे चलते रहो, इससे स्केटिंग के साथ बैलेंस करना सीख जाओगे। गट्टू चिंकी कमर से सामने की तरफ बेंड हो गए और छोटे छोटे कदम उठाकर चलने लगे। एक हफ्ता गट्टू चिंकी ने स्केटिंग व्हील के साथ चलना सीखा। फिर मयंक ने स्केटिंग व्हील का लॉक 25% खोला। अब बैलेंस आगे ही रखो और धीरे धीरे चलने की कोशिश करो। बैलेंस सामने ही होना चाहिए, क्योंकि अगर हम गिर भी गए तो हाथों का सपोर्ट ले सकते हैं। फिर गट्टू चिंकी धीरे धीरे व्हील्स पर चलने की कोशिश करने लगे। व्हील्स हल्के हल्के घूम रहे थे। एक हफ्ते बाद उनका बैलेंस पक्का हो गया तो मयंक ने व्हील्स को 50% खोल दिया और फिर से उन्हें बैलेंस करते हुए चलने को कहा। अब गट्टू चिंकी को बहुत मजा आ रहा था, क्योंकि अब वो व्हील्स पर अच्छी तरह से फिसल कर आगे बढ़ पा रहे थे। कुछ दिन ऐसे ही बीत गए। मयंक ने दोनों के स्केटिंग व्हील्स को 100% खोल दिए, जिससे स्केटिंग ने रफ्तार पकड़ ली। चिंकी तो बार बार गिर रही थी, लेकिन हाथों के सपोर्ट से अपने आप को फिर से खड़ा भी कर रही थी। गट्टू का बैलेंस काफी अच्छा डेवलप हो गया था। वो चिकने ट्रैक पर तेजी से इधर उधर हो रहा था। कुछ दिनों बाद गट्टू चिंकी तेज रफ्तार से भी बॉडी बैलेंस करना सीख गए, लेकिन उन्हें ब्रेक लगाना कहाँ आता था। मयंक भैया ने ब्रेक लगाने के 2-4 तरीके उन्हें सिखा दिए और फिर गट्टू चिंकी रोज शाम स्कूल से लौटने के बाद स्केटिंग की प्रैक्टिस करने लगे। कुछ ही दिनों में दोनों स्केटिंग में परफेक्ट हो गए। एक दिन मम्मी सोसाइटी कैंपस में टहल रही थी, तभी उन्होंने देखा कि गट्टू स्केटिंग करता हुआ तेजी से उनकी तरफ ही आ रहा है।
मम्मी ने इससे पहले उसकी स्केटिंग नहीं देखी थी। उन्हें लगा कि वो अब इन्हें टक्कर मार देगा। मम्मी डर गई।
गट्टू स्टॉप!
तेज गट्टू बस उन्हें टक्कर मारने ही वाला था कि तभी गट्टू ने एक परफेक्ट टर्न लिया और वो बिना मम्मी को छुए तेजी से सामने निकल गया।
Smart boy.
Mummy ने उसका शार्पनेस देखकर प्राउड फील किया और वो वहीं खड़ी खड़ी गट्टू की स्केटिंग में खो गई।
अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें।